आप सब कैसे हैं? दुग्या की रेसिपी चैनल में आप सब कर स्वागत है? यह मैं बनाने जा रहे हूँ लोबिया इसको हम लोग अपनी भाशा में जूरगा बोलते हैं और आप लोग क्या बोलते हैं बताएगा तो यह लोबिया है इसे और यह कुछ आलू है तो इसे मैं वा शोड़ दोंगी पहले मैं इसे वॉस यह वॉसक लिया है और अपने जुरगे को भी वॉस कर लिया है सिसमें हमें हैं इसमें अच्छे से उबल जाए और आलू और लोबये के अंदर आसे तराव बाद सुभक क है पहले वेपक यहां पाद जगते हैं तो यह लेटकर फिर सब्सक्राइब आइक chip 들고 ट कर देती हूं Siz में ऊबहते हैं तो मैं यह थे दो टोड़ ग्राइब है लमट मिर्ची 9 क्रें लाद शखेट प्रण संस्सावन द्य। यह है प्याज और यह है PCV मिर्च, हल्दी, धन्य का पॉडर और कसूरी मेथी और मैं कुछ अनियन और लासुन है उसे चॉप कर लेती हूं तो मैं इसे चॉप करके आपको बताती हूं मैंने इसमें 8-10 कलिया लासन ली है तो इसे मैं अभी चॉप कर लेती हूं तो देखिए दोस्तों यह हमारा अनियन लासन और जो मिर्च है वो चॉप हो चुका है तो मैंने यहां पर कडाही को गड़न होने के लिए रख दिया है अब इसमें मैं आइल को एट कर लूँगी और इन मसालों को उसमें जो चॉप किया हूँआ अद्रक लासन और मिर्ची का पेश्ट है उसे एट कर दूँगी तो पहले हम इसमें ऐल डाल देते तो यह मैंने ऐल डाल दिया है अब यहां पर मैं अपने लासन मिर्च और अद्रक के जो चॉप किया हूँए उसे एट कर दूँगी और इसे भुनने दूँगी तो इसे मैं अब चम्मच चला लेती हू अब चम्मच चला है तो इसे मैं अभी भून लेती हूँ थिर उसके बाद आपको दिखाती हूँ कि मैंने मसालो को किस तरास से इसमें डाला हमारे जो यह मसाले हैं उसमें मैं धनिया को भी इसी में अट कर दूँगी और इसमें मैं थोड़ा सा दूट डाल दूगी तो फिर जब मेरे प्याद लसन और अद्रक के जो चौप किया हो डाला है वो भुन जाए उसके बाद मैं इसे उसी में मिक्स कर लोंगी और टमाटर को भी डाल दोंगी तो इसे मैं थोड़े देर पेश्ट को भीगने देती हूं दूद में तो यह सीक्रेट रेसिपी है दूद के साथ मसालो को मिक्स कर लेना तो इसे आप भी कर के देखिएगा तो यह देखिए मेरे मसाले भून रहे हैं प्याद लसन अद्रक तो मैं यहीं पर अपने जो पेश्ट बनाया है उसे एड कर देती हूं तो यह मसाले मैंने इसमें एड कर दिये अभी से मैं मिक्स कर लूँगी और प्याद लसन के साथ इसे भी बहुत देर तक भूनूँगी तो देखिए अभी से कितना अच्छा लगने लग गया है तो इस तरह से हम मसालो को पेश्ट बना कर डालते है ना तो इसका कलर बहुत अच्छा आता है तो देखिए यह अभी से अबने कलर को दिखा रहा है और कितना प्यारा लग रहा है तो यह पे मैं टमातर को भी एट कर देती हूं और इसे भी मिक्स कर देती हूं और ठोड़ का सूरी मेथि टेंगी तो को सूल्य का टेश्ट मूझे बहुत अच्छा लग जुर्गे को कि वह उबल कर तयार हुआ है कि नहीं और आलू को भी में छिल कर दिखाती हूं आपको तो यह देखिए मेरे मसाले भून रहे हैं तो इसमें मैंने जो दूट डाला है उसके कारण से इसका ग्रेवी जो होता है वह बहुत ही यम्मी दिखता है और टेस्ट में भी अच्छा लगता है तो मैंने यह अपने लोबिया उबाल कर रखे थे वह मैं ला चुकी हूं यह अच्छी तरह से उबल चुके हैं तो यह इस तरह से उबल कर हो गए हैं और मैं इसमें तीन आलू डालूंगी तो पहले मेरे मसाले भून जाते हैं फिर उसके बाद मैं इसे चल्दी बन जाता है तो दोस्तो इसे बहुत चाओं कहाईए और बना कर जरूर देखिएगा तो यह देखिए मेरे मसाले भून कर तयार हो चुके हैं तो इसमें मैं आलू को आड कर देती हूं तो यह मेरे आलू भी कट कर us, तो इसे मैं अपने मसालों में एकर देती हुं मैं अभी नमक इससे नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरे जो लोबिया है और आलू है उबले हुए है तो अगर में नमक दालूंगे तो यह ज्यादा ही तूटने लग जाएंगे तो मैं नमक को जब पानी डालूंगी उसके बाद एड़ करूंगी तो अभी मैंने इसे आलू को मसालों में अच्छे से मिक्स कर लिया है तो इसे थोड़े दिर में भूनने देती हूँ फिर जो मैंने लोबिया उबाल कर रखा हुआ है जुरगे उसे भी इसमें एड़ कर दूँगी तो हम लोग अपने अहां चतिस गड़ में तो इसे जुरगा ही बोलते हैं तो आप लोग क्या बोलते हैं वो बताएगा यह हमारे जुरगे जो उबले हुए हमने रखे हुए हैं और इसको आई बीन्स भी बोलते हैं तो मैं लोबिया को भी इसमें एड़ कर देती हूँ क्योंकि मसालों ने तेल छोड़ दिया है तो यह अच्छे तरह से भून चुके हैं तो अब मैं इसको एड़ कर देती हूँ और इसे मिक्स कर देती हैं तो देखिए इसका कलर कितना प्यारा आया है और यह जितना प्यारा दिख रहा है उतना खाने में भी बहुत ही टेस्टी है तो यह देखिए यह उबल रहा है यह उबल कर थोड़ा गाढ़ा हो जाए फिर हम इसको उतार देंगे और इसे आपको गानिश करके दिखाएंगे कि यह कैसे लग रहा है तो आप भी यह रेसिपी जरूर ट्राइ कीजिएगा और आप भी खाए अपनी फैमिली को भी खिला तो इसमें आप अपने हिसाब से रख सकते हैं आपको जादा ग्रेवी की जरुवत नहीं है तो इसे और ठोड़े दिर पक दिखेए और अगर कम ग्रेवी चाहिए अगर ज़या ग्रिवी चाहिए तो आप इसे अभी बंद कर सकते हैं तो आपको मेरी रेसिपी कैसे लगिए से बताइएगा और मेरे वीडियो को पूरा देखियlagen और जो जो मैंने सीक्रेट बताया है उसे 35 च्वह सब्सक्राइबर 2 अरतक टो यह देखिए मैंने इसे गारका लग रहा है जितना ये देखने में प्यारा लग रहा है उतना ही खाने में भी टेस्टी है तो ये रेसिपी आप फॉलो कीजिए और बना कर देखिए वाच के लिए थेंक यू